Assalam O Alikum, welcome to this video. My name is Kashif Majeed. दुनिया में इंटरनेट से पैसे कमाने के चंद ही वेज हैं जहां से लोग अर्निंग कर रहे हैं। उनमें एक जो तरीका है वो है Blogging। Blogging क्या होती है ये मैं आपको बताऊंगा, साथ ही साथ आपको एक कॉपी पेस्ट प्रॉपर मेथड सिखाऊंगा कि किस तरह से आप Blogging करके जो है वो अर्निंग कर सकते हैं। इसमें कॉपी करना है, पेस्ट करना है, जस्ट बीच में आपको थोड़ा सा अपना माइंड यूज करना है जिसके सारी गेम है, ठीक है। और उसके बाद जो है वो आप लोग Blogging के जरिए जो है वो अर्निंग कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको इसमें बहुत ज्यादा इंशाल्लाह मेथड बताऊंगा जहां से और भी अर्निंग की जा सकती है। दो तीन ऐसी वेबसाइट्स भी हैं जहां पर आप जो है वो काम करके सर्विसेज देके पैसे कमा सकते हैं। सारा कुछ आप इस वीडियो में सीख जाएंगे और इंशाल्लाह ऑनलाइन अर्निंग करना स्टार्ट कर देंगे। मेरा नाम है Kashif Majeed। अगर आप चैनल पर न्यू हैं आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ऑनलाइन अर्निंग से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए। मजीद आगे बढ़ने से पहले हमारे ऑनलाइन अर्निंग कोर्सेज हैं, अगर आप ज्यादा इंटरेस्टेड हैं ऑनलाइन अर्निंग के अंदर तो आप प्रॉपर कोर्स कर सकते हैं, यूट्यूब से रिलेटेड, YouTube SEO से रिलेटेड, Fiverr से रिलेटेड या फिर Facebook Earning Course। तो यहां पर आपको WhatsApp नंबर मिल जाएगा, यहां पर आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं कोर्सेज करने के लिए। तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले कि Blogging क्या है और कॉपी पेस्ट मेथड क्या है जिससे आप लोग अर्निंग करेंगे। Basically what is blogging? Blogging जो है वो ये है कि आपने आर्टिकल्स लिखने होते हैं, ठीक है, और आपने अपनी वेबसाइट पे या किसी भी वेबसाइट के ऊपर आप पोस्ट करते हैं और आप उससे अर्निंग करते हैं। हम एक ब्लॉग लिखते हैं, ठीक है, और वो हम अपनी वेबसाइट में पोस्ट करते हैं और गूगल एडसेंस जो होता है या गूगल एड्स आप कह लें वो उस पर शो होते हैं, तो गूगल एडसेंस हमें उसका पे कर रहा होता है, ठीक है। गूगल का ये एक टूल है। अब यहां पर कुछ जो है वो ऐसे तरीके होते हैं जिसमें आपको प्रॉपर खुद से लिखना पड़ता है, कुछ ऐसे स्मार्ट वेज होते हैं, कुछ ऐसी टेक्निक्स होती हैं जो कि हम लोग काफी मेहनत करने के बाद जो है ना वो इजाद करते हैं, उस पर खुद अमल करते हैं, फिर आप लोगों को भी वो चीजें सिखाते हैं ताकि आप लोग भी अर्न कर पाए। तो अब ये है कि आप लोग ने इस पे जो मैं आपको सिखा रहा हूं प्रॉपर टूल, आपने इस पे जो है वो तरीका जो है सॉरी प्रॉपर आपने इस पे अमल करना है, ठीक है, और उसके बाद इंशाल्लाह आपको रिजल्ट्स मिलना शुरू होंगे। चलिए आ जाइए लैपटॉप की स्क्रीन पर। पहला मेथड यह है कि आपको चीज बताई जाए कि आपने काम क्या करना है, ठीक है, कहां से लेना है और कैसे उसको कॉपी करना है, कैसे आपने उसमें चेंजिंग करनी है कुछ, ठीक है, और उसके बाद जो है नेक्स्ट प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा। चलिए आ जाइए गूगल पर। यहां पर हमने सिंपल गूगल को ओपन किया हुआ है, इसमें कुछ जो है ना अभी तक मैंने नहीं किया, ठीक है। गूगल पर हम आगे, यहां पर हम क्या लिखेंगे, गूगल न्यूज। अब इसको हमने इंटर कर दिया। आपने सबसे पहले गूगल न्यूज पे आ जाना है। जैसे ही आप गूगल न्यूज पे आते हैं तो ये ऐसा एक सेक्शन है, ये ऐसी वेबसाइट है जो कि आपको कंटेंट इतना ज्यादा देगी कि आपकी भी जो है ना वो सोच है। आप यहां से डिफरेंट कंटेंट पे काम कर सकते हैं। मैं आपको आज हेल्थ पे सिखाऊंगा, ठीक है। बाकी जो है वो मतलब चूंकि मैं इंटरेस्टेड था हेल्थ के लिहाज से, उसमें सीपीएम अच्छा है, इसमें काम आप आगे ज्यादा कर सकते हैं, ठीक है। तो आगे बाकी जो है वो आप अपने नॉलेज के मुताबिक यहां पर काफी ज्यादा आपको टॉपिक्स मिलेंगे, मैं आपको बता देता हूं। अब यहां पर देखें पाकिस्तान है, ठीक है, वर्ल्ड है, योर लोकल न्यूज है, बिजनेस है, technology, entertainment, sports, science and health. तो ये डिफरेंट टॉपिक्स हैं, इनमें से आपको स्ट्रेटेजी मैं हेल्थ की बता रहा हूं, आप सेम स्ट्रेटेजी कॉपी करके आगे काम कर सकते हैं। यहां पर हम लोग हेल्थ के सेक्शन को ओपन कर लेते हैं।
अब यहां पर होता क्या है कि डेली का डेली आपको टॉपिक ये खुद ही गूगल जो है वो अपडेट करके देता रहता है। बेसिकली इसका मकसद तो ये है कि लोग आके यहां पर न्यूज पढ़ें, ठीक है। अब आपने इसको स्मार्टली जो है वो अपने तरीके के लिए अप्लाई करना है, आपने अपना काम करना है इससे। अब यहां पर देखें डिफरेंट हमारे पास आर्टिकल्स ओपन होके आगे, हमने क्या करना है, यहां से हमने वो आर्टिकल उठाना है जो हमें जो है वो सूट कर रहा होगा कि यार ये जो है पब्लिक का इसमें इंटरेस्ट है, ठीक है। और ये वर्ल्ड वाइड मैं आपको सिखा रहा हूं, इसका सीपीएम काफी ज्यादा है, यानी कि ये है कि वर्ल्ड वाइड या सीपीएम क्या होता है। अब कंटेंट जो आप लिखते हैं वो एक तो पाकिस्तान के लिए आप लिखेंगे, ठीक है, वो जस्ट पाकिस्तानी लोग पढ़ेंगे, तो उसमें आपको क्या होगा कि पाकिस्तान में चूंकि गूगल एड्स अगर काम कर रहे हैं तो गूगल ज्यादा पे नहीं करता, ठीक है। जो कीवर्ड्स होते हैं उस पर ज्यादा सीपीएम नहीं बनता, कॉस्ट पर क्लिक कहते हैं इसको, तो आपको अर्निंग कम होती है सादा जुबान में, ठीक है। अगर बाहर से गोरे आपके जो है ना ब्लॉग्स पढ़ेंगे या आर्टिकल्स आपके पढ़ रहे होंगे तो आपको अर्निंग ज्यादा होगी। तो ये इसका सिंपल कुली है। अब यहां पर देखें डिफरेंट आर्टिकल्स है, अब इसमें से आपने खुद बैठ के डेली का डेली आपके पास आर्टिकल्स आ जाएंगे, आपने खुद निकालने हैं प्रॉपर कि आपको कौन सा आर्टिकल ऐसा लग रहा है जो कि जिसमें आपको लगता है कि ये जो है ना वायरल जा सकता है। अब यहां से मैं थोड़ी सी इस पर सर्च करता हूं, ठीक है, एक दो हम आर्टिकल्स निकालते हैं। सो, यहां पर मैंने तीन जो आर्टिकल्स हैं उनको फाइनलाइज कर लिया, ठीक है। नंबर वन एक article, not getting enough sleep can disrupt stem cells repair in the जो है ना ये जो भी कोरोना लिखा हुआ है आई के रिलेटेड है इसका मतलब, ठीक है। क्विक फैक्ट्स स्लीप जो है ना वो हेल्थ, उसके बाद how the study was conducted, उसके बाद treating damage by the lack of sleep, ठीक है। ये इसमें जो है सम लिमिटेशंस, मतलब यह है कि पूरा आर्टिकल लिखा हुआ है कि आप जो है ना वो अगर लेट सोते हैं तो क्या आपको नुकसानात होंगे। फिर उसके बाद है using AI to predict bone fractures in cancer patients, cancer patient में जो बोन फ्रैक्चर्स होते हैं एआई टेक्नोलॉजी से कैसे जो है ना वो पता लगाया जा सकता है, पूरा एक आर्टिकल इन्होंने लिख दिया है। उसके बाद यहां पर देखें, एग्री करते हैं, यहां पर एक आर्टिकल है poor quality sleep may spur our attempts to keep weight off, ठीक है, ये एक प्रॉपर आर्टिकल है। अब तीन आर्टिकल्स मैंने यहां से ओपन कर लिए हैं और अब हमने क्या करना है, हमने बेसिकली पहली चीज है कि हमने बैठकर यहां पर थोड़ा सा हमें टाइम लगाना पड़ेगा। हमें आर्टिकल्स कॉपी पेस्ट मिल रहे हैं लेकिन इनको हमने जस्ट कॉपी पेस्ट नहीं करना, ठीक है। ऐसा नहीं करना कि आप जस्ट कहें कि जी मैं इसको यहीं से कॉपी पेस्ट कर लेता हूं, ये ठीक नहीं रहेगा। हम आएंगे गूगल पर, यहां पर हम लिखते हैं रीराइट, ठीक है, रीराइट टूल। तो यहां पर आपके सामने काफी ज्यादा आर्टिकल जो है ना वो रीराइट वेबसाइट्स आ जाएंगी। अब यहां से आप जो है वो इस वेबसाइट को ओपन कर लीजिएगा, क्विल बॉट एआई, ठीक है, ये वाली वेबसाइट, यहां पर आप इसको ओपन कर लें और उसके बाद जो है लेट्स सपोज मैं इस ए, को चेंज करना चाहता हूं, ठीक है, अपने लिहाज से मैं चेंज करना चाहता हूं। तो अब हम क्या करेंगे, हम इसको प्रॉपर यहां से कॉपी करेंगे और हम यहां पर इसको पेस्ट कर देंगे, ठीक है। जैसे ही आपके सामने ये फ्रेज जो है वो हो के आ जाए, ठीक है, आपने क्या करना है, अब आपको यहां से अगर लगता है इसके सिनोनिम्स कोई और आप रखना चाहते हैं, साइंटिस्ट है, ठीक है, एक्सपर्ट्स कर सकते हैं, लुक्ड की जगह आप लुक्ड एट द इंपैक्ट कर सकते हैं। तो ये काफी चेंजेस यहां पर आपको हेल्प करता है, ठीक है। अब ये हार्मफुल है, यहां पर आप जो है ना डेंजरस कर सकते हैं, ठीक है।
तो यहां से आपने काफी ज्यादा चेंजेस कर लेनी है। प्रॉपर आपका जो आर्टिकल होगा वो दूसरे आर्टिकल से काफी चेंज लगना चाहिए, ठीक है। आपने इसको क्या करना है, फिर कॉपी कर लेना है, ठीक है। मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा कि पहले दो तीन लाइंस भी आप कोशिश करें कि अगर खुद लिख सकते हैं, सेम हो, मतलब वही हो, लेकिन यह है कि खुद लिख सकते हैं तो ज्यादा बेहतर होगा, नहीं तो आप इस तरह से इसको जो है ना बना के कॉपी कीजिएगा, उसके बाद आपने यहां पर अलहदा से पेस्ट कर लेना है, ठीक है। ये हमने नोटपैड में सेव कर लिया। अब हम क्या करेंगे, नेक्स्ट यहां से जो है वो नेक्स्ट इसका जो स्टेप है उसको हम यहां से कॉपी करते हैं। सो फाइनली मैंने यहां से होल आर्टिकल को जो है वो रिफ्रेश कर लिया, ठीक है। अब इसमें मैं कुछ चेंजेस जो है वो खुद भी कर लूंगा, जहां से मुझे लगेगा कि इसको मुझे मजीद जो है ना वो अच्छा बना लेना है, तो वहां से मैंने इसकी चेंजेस कर लेनी है, ठीक है। अब आपने क्या करना है, आपने इस तरह से एक आर्टिकल जो है वो डेली का, ठीक है, एक आर्टिकल आपने रिफ्रेश करना है प्रॉपर, जो आपको लगे कि यार ये जबरदस्त आर्टिकल है और ये इसको ऑडियंस सुनना चाह रही होगी, ठीक है। अब मैंने क्या करना है, इस आर्टिकल को डिफरेंट ब्लॉग्स में जो है ना वो पोस्ट करना है, ठीक है। इसमें डिफरेंट तरीके आते हैं अर्न करने के। अब आपने पहले तो काम सीख लिया, ये काम था, अब आपने यहां तक अगर ये काम सीख लिया कि आपको एक Website पे जाना है, वहां से डेली आपको एक आर्टिकल जो है वो लेना है, ठीक है। अब बारी आती है आपकी कि आप ये सीखें कि आप इसको सेल कैसे करेंगे, ठीक है। अब आपने इसको बेचना भी तो है, तो ये जो है वो मैं आपको तरीका बताता हूं। नंबर वन, इसमें एक है पेड मेथड, नंबर टू है फ्री मेथड, ठीक है। उसके बाद डिफरेंट दो वेबसाइट्स हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगा, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। उसके बाद एक और तरीका है जो कि और जबरदस्त है, वो भी मैं आपको लास्ट में बताता हूं, ठीक है। वो बोनस है, वो उनके लिए जो लास्ट तक वीडियो देखेंगे। अब पहली चीज, पहला है पेड तरीका, ठीक है। आप एक Website बनाएं और Website जो होगी वो आपकी वर्डप्रेस की होगी, ठीक है। मैं आपको जो है वो बता देता हूं कि कैसे बनती है। Website के लिए आपको पता है डोमेन एंड होस्टिंग चाहिए होती है, और डोमेन एंड होस्टिंग अगर आप बाय करते हैं तो उसके लिए ए, मतलब बहुत सी वेबसाइट्स हैं जहां से बाय कर सकते हैं, लेकिन काफी ज्यादा महंगी डोमेन एंड होस्टिंग मिलती है। मेरा जो पर्सनल एक्सपीरियंस रहा है Hostinger के साथ वो बहुत जबरदस्त रहा है। मेरी अपनी एक Website है Kashif Majeed डॉट कॉम, और इसके अलावा डिफरेंट वेबसाइट्स हैं, ठीक है, जो कि चल रही हैं, और वो चल रही हैं Hostinger के साथ, क्योंकि इनके साथ मुझे फायदा क्या होता है, इनके साथ ये फायदा होता है कि एक तो इनका इन्वेस्टमेंट प्लान कम है, ठीक है, आप कम इन्वेस्ट करते हैं इसके अंदर। दूसरे नंबर पे ये आपको काफी ज्यादा फैसिलिटीज देती है। तो अब हम क्या करते हैं कि पहले जो मेथड है हमारा कि हम अपनी Website बनाएंगे और उसके बाद उसको लिस्ट करेंगे, तो उसके लिए हमें क्या चीज चाहिए होगी, हमें चाहिए होगी डोमेन एंड होस्टिंग। जाहिर है हम Website को बनाते हैं, उसका कोई भी नाम रख सकते हैं, आप डोमेन कोई भी ले सकते हैं उसके लिए। अगर हेल्थ से रिलेटेड है तो हेल्थ इश्यूज डॉट कॉम या हेल्थ जो, जो भी आपका व्हाट एवर आपका जो है ना जी चाह रहा है, मैंने Kashif Majeed डॉट कॉम रखी हुई है, ऐसे आप कोई भी रख सकते हैं। अब उसके लिए डोमेन एंड होस्टिंग कहां से बाय करनी होती है वो मैं आपको लैपटॉप पर सिखाता हूं। उसके बाद हम जाएंगे आगे फ्री मेथड्स पे, ठीक है, वो मैं आपको प्रॉपर ए टू जी जो है ना वो कंटेंट लिस्ट करने तक हर चीज समझा दूंगा ताकि आपके लिए बहुत आसान हो जाए। चलिए आ जाइए लैपटॉप पर। यहां पर अब देखते हैं, हम आ गए गूगल पर, ठीक है। यहां पर मैंने अब क्या लिखना है, Hostinger डॉट कॉम, ठीक है। इसका आपको बाय द वे लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आपने जस्ट लिंक पर आना है और आपके सामने जो है वो ए, कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब या फिर आप गूगल पर लिख के भी आ सकते हैं Hostinger dot com slash Kashif, ठीक है। यहां से क्या फायदा होगा कि यहां से आपको काफी ज्यादा ऑफ मिल जाएगा, नहीं तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप क्लिक करके यहां पर आ सकते हैं। अब यहां पर देखें Hostinger के जो प्लान है, मुझे ये जबरदस्त इसलिए लगते हैं क्योंकि स्टार्टिंग में मेरे लिए काफी ज्यादा ये हेल्पफुल थे, क्योंकि इनके प्राइसेस काफी अच्छी हैं, ठीक है। अब यहां पर देखें इनका मोस्ट पॉपुलर जो प्लान है, ये प्लान है टू डॉलर्स का, ठीक है। और ये अगर आप आगे बाय करते हैं तो इसमें आपको काफी ज्यादा फैसिलिटीज हैं। क्या है, सौ वेबसाइट्स यहां पर आ सकती हैं, ठीक है। टॉप फीचर कंपैरिजन है। उसके बाद हंड्रेड जीबी जो है एसएसडी स्टोरेज है इसके अंदर डाटा की, ठीक है। मंथली विजिट्स पच्चीस हजार तक हो सकते हैं, ठीक है। फ्री ईमेल है इसके अंदर आपके पास, फ्री एसएसएल है। एसएसएल क्या होता है कि आपकी वेबसाइट के आगे ये देखें यहां पर जो है ना, ये आपके सामने एक कहते हैं लॉक बना हुआ है, ठीक है। इससे क्या फायदा होता है, ये बताता है कि आपकी वेबसाइट सिक्योर है, ये आपको फ्री मिलेगा। उसके बाद आपको यहां पर जो है ना थर्टी डेज मनी बैक गारंटी देंगे, ट्वेंटी फोर बाय सेवन जो है ना सपोर्ट भी दे रहे हैं साथ। उसके अलावा आपको फ्री डोमेन भी मिलती है। तो अब हम इसको सिलेक्ट कर लेते हैं। यहां से मैं आपको दिखाता हूं कि आपने इसको बाय करना है तो आगे जो चीज है मेन वो भी आपको बताता हूं, ठीक है। अब यहां पर देखें, यहां पर अड़तालीस मंथ्स का प्लान है, चौबीस मंथ्स का प्लान है, बारह मंथ्स का है। मैं आपको जो रिकमेंड करूंगा वो ये है कि स्टार्टिंग के अंदर अगर आप हैं तो आप जो है वो बारह मंथ्स का प्लान ले सकते हैं, ठीक है। या फिर अगर आपको लगता है कि यार मैंने जो है लॉन्ग टर्म काम करना है तो आप इसमें चौबीस या अड़तालीस मंथ्स भी सिलेक्ट कर सकते हैं। बाय the way हम यहां से चौबीस मंथ्स को सिलेक्ट करते हैं, ठीक है। और यहां से हम लोग जो है वो मैं बिल्कुल नीचे आ गया हूं और यहां पर देखें अब ये क्रेडिट कार्ड की आपके पास आ गई है पेमेंट मेथड का कि आप कहां से पेमेंट करेंगे, तो यहां पर आपने क्रेडिट कार्ड चूज कर लेना है क्योंकि पाकिस्तान में यही चलता है। उसके बाद आपने क्या करना है, ये देखें, ठीक है। अगर मैं इसको डिलीट करता हूं, यहां पर लिखा हुआ है हैव अ Coupon Code, क्या आपके पास Coupon Code है, तो आपने येस करना है। यहां पर आपने लिखना है KASHIF, यहां पर आप लिखेंगे KASHIF, ठीक है, K A S H I F, और आप इसको प्लस करेंगे तो यहां से देखिएगा प्राइस और भी डाउन हो गई है, इकहत्तर थे फिर छियासठ डॉलर हो गए। आपने अपनी डिटेल्स एंटर करनी है और आप यहां से डोमेन होस्टिंग ले सकते हैं और आगे अपनी वेबसाइट बना सकते हैं। बहुत सिंपल है, इन्हीं के आपको ट्यूटोरियल्स अंदर ही मिल जाएंगे कि आप किस तरह से वेबसाइट बनाएंगे, बिल्ड करेंगे, और साथ थर्टी डेज मनी गारंटी भी है इनका सारा कुछ, ठीक है। तो पहला तरीका यह है कि आप यहां से Hostinger से डोमेन एंड होस्टिंग ले और उसके बाद आप जो है वो प्रॉपर स्टार्ट कर दें। नंबर टू तरीका क्या है भाई, हमें जो है वो पेड पे नहीं जाना, ठीक है, हमें पैसे नहीं लगाने, कोई अगर ये कहता है तो मैं आपको बताऊंगा कि ब्लॉगर डॉट कॉम ये एक बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मेथड है। यहां पर आप आ सकते हैं। मैं अब आपको उसका वेबसाइट भी बनाना सिखाऊंगा, ठीक है, आपके लिए, और उसके बाद जो है वो आगे हम उस पर कैसे लिस्ट करते हैं सारा कुछ मैं आपको बताता हूं। हमने आर्टिकल यहां से कॉपी पेस्ट किया हुआ है अभी, ठीक है। हमने क्या करना है, हमने आ जाना है गूगल पर। तो यहां पर मैं ब्लॉगर डॉट कॉम पर आ रहा हूं, ठीक है। ये एक फ्री टूल है गूगल का जहां से आप लोग जो है वो ब्लॉग्स लिख सकते हैं। अब यहां पर हमने क्या करना है, क्रिएट योर ब्लॉग लिखा हुआ है कि आप यहां से अपना ब्लॉग बनाएं, ठीक है। क्रिएट योर ब्लॉग पे क्लिक करते हैं। अब आपके सामने डिफरेंट आपकी ईमेल्स आ जाएंगी और आपने उसमें से अपना ईमेल सेलेक्ट करना है, ठीक है। सो यहां पर मैंने अपना ईमेल सेलेक्ट कर लिया है। अब यहां पर मुझे शो कर रहा है choose a name for your blog, ठीक है। अब आपने क्या करना है, आपने अगर मैं यहां पर हेल्थ से रिलेटेड रख रहा हूं तो मैं लिख देता हूं हेल्थ, ठीक है, हेल्थ इंफॉर्मेशन या इन्फो, ये मुझे बेस्ट लग रहा है, मैं हेल्थ इन्फो लिख रहा हूं। आपने थोड़ी सर्च कर लेनी है, जिस पे पहले से ब्लॉगर ना बनाओ या कह लें कि वेबसाइट ना बनी हो, आप उस पर रख दीजिएगा, ठीक है। अब यहां से हमने टाइटल रख दिया। अब ये कह रहे हैं कि आप बताएं कि आपका जो है ना वो डब्ल्यू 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 डॉट जैसे होता है, तो ये क्या आपका ब्लॉग पोस्ट डॉट कॉम क्या बने, क्या आप डोमेन रखना चाहते हैं। तो मैं यहां से रख देता हूं हेल्थ इन्फो, ठीक है। अब अगर इन, ये अवेलेबल हुई तो ये मुझे बता देंगे, ठीक है। Sorry this blog is not available, health info Kashif रख देते हैं, तो आई होप ये अवेलेबल होगा, ठीक है। तो ये देखिए यहां पर आ गया this blog address is available. अब आपने नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद है डिस्प्ले नेम, क्या वहां पर नेम शो होगा आपके ब्लॉग का, तो हम यहां पर रखते हैं हेल्थ इन्फो, हेल्थ इन्फो। उसके बाद हम इसको कर देते हैं फिनिश। तो हमारा जो ब्लॉग है वो फ्री ऑफ कॉस्ट यहां पर क्रिएट हो गया, ठीक है। इसको कैंसिल कर देते हैं और ये भी सारे कैंसिल कर देते हैं। अब ये देखें यहां पर हमारे पास free of cost blog create हो गया, ठीक है। अब अगर मैं अपने ब्लॉग को देखना चाहूं, व्यू ब्लॉग करता हूं, तो अभी मेरा जो ब्लॉग है वो कुछ इस तरह से यहां पर शो हो रहा है। अब हमने क्या करना है, यहां पर हम थीम जो है ना वो ऐड करेंगे। कुछ बेसिक इसकी सेटिंग्स है वो मैं आपको बता देता हूं। यहां पर आपने जाना है थीम में, ठीक है। थीम इनके पास अवेलेबल होंगे काफी ज्यादा, या फिर आप जो है वो यहां से कोई भी थीम अपना कस्टम भी ला सकते हैं, ठीक है। कस्टमाइज में जाके या माई थीम में जाके आप जो है वो ए, हाँ यहां से जो है वो एडिट एच टी एम एल में जाके कोई भी आप थीम अपना भी ला सकते हैं। नहीं तो सिंपल ये है कि आप बेसिक जो है वो स्टार्टिंग के अंदर इन्हीं के जो थीम्स आपको दिए हुए हैं वहीं से स्टार्ट करें। सो, यहाँ पर मैंने जो है वो इस पर एक थीम अप्लाई कर दिया, ये पावर्ड बाय ब्लॉगर आ रहा है और ये इस तरह से थीम शो कर रहा है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, हम लेआउट में आएंगे, कुछ इसकी बेसिक सेटिंग्स जो है वो कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पर हेडर लिखकर आ रहा है, पेजेस हैं, ठीक है, फीचर्ड पोस्ट है, ये सारे अबाउट मी है, जैसे आपने यहाँ पर अपने बारे में लिख देना है, ठीक है। अबाउट मी का सेक्शन होना चाहिए, होना चाहिए हमारे पास, ठीक है। उसके बाद जो है ब्लॉग, ये सारा कुछ यहाँ से आप देख लीजिएगा, बहुत सिंपल चीजें, इसमें कोई इतना ज्यादा मुश्किल नहीं है, इसकी सेटिंग्स कर लीजिएगा। तो यहाँ पर मैं जो है वो इसकी सेटिंग्स कर रहा हूँ, ठीक है। कुछ सेटिंग्स यहाँ पर सेटिंग्स में होंगी, आपने यहाँ से कर लेनी है, और जो सेटिंग्स होंगी बाकी यहाँ पर लेआउट में जाके आप कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ ये ब्लॉग अभी किस तरह से बन गया। यहाँ पर देखें ये कुछ इस तरह से शो कर रहा है, यहाँ पे सर्चेज है हमारे पास, और बाकी हमारा ये ब्लॉग जो है ना यहाँ पर यूं शो कर रहा है, ठीक है। ये हमने लिख दिया है और बेसिक यहाँ पर मैंने आपको बता दिया। अब जो है वो आपने क्या करना है, यहाँ पर पोस्ट करनी है, ब्लॉग पे आपने अपना ब्लॉग डालनी है, ठीक है। अब न्यू पोस्ट पे हम क्लिक करते हैं, यहां से देखिए हमारे पास टाइटल शो करेगा। टाइटल हमने क्या देना है, जो टाइटल हमने यहां से पढ़ा था हमने उसको रीराइट करके देना है, ठीक है। ये टाइटल है इधर का, हम क्या करेंगे इसको जाएंगे इधर, ठीक है, रीराइट करेंगे और उसके बाद हम यहां से इसको चेंज करके दे देंगे। हाँ, ये आपके पास टाइटल आ गया, ठीक है। अब आप, आपने इसको कॉपी करना है, यहां पर आप इसको पेस्ट करेंगे, ठीक है, यहां पर, और उसके बाद जो है वो आपने जो कॉपी किया हुआ था पहले से, आपने जो पोस्ट बनाई थी आपने उसको यहां पर सेव करना है, ठीक है। ये देखिए प्रॉपर आ गया। अब इसमें से आपने जो गैप्स हैं उसको गल, जो है ना सही कर लेना है, ठीक है। मतलब इसकी क्या है कि हम कहते हैं ना खूबसूरत आपने इसको बना लेना है पहले से, और इसमें जो आपको लगता है कि आपको फॉन्ट चूज करना है, जो पैराग्राफ रखनी है, जो चीजें बोल्ड करनी है, जैसे आईज है तो अगर आपने इसको बोल्ड करना है आप बी पे क्लिक कर दें, ये देखिए प्रॉपर बोल्ड हो गया, ठीक है। ये छोटी मोटी सेटिंग्स है, ये सेटिंग सारी आप यहाँ से कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ से पब्लिश ऑन, ठीक है, लोकेशन वगैरह ऑप्शंस जो बाकी हैं, ये सारे कुछ ऑप्शन यहाँ से आप देख के इनको सिलेक्ट कर लीजिएगा। अब प्रीव्यू आपका ब्लॉग कैसे शो होगा वो यहाँ पर इन, आपको दिखा देंगे। ये देखिए आपका ब्लॉग जो है वो इस तरह से पढ़ा जाएगा, ठीक है। यहाँ पर नीचे कमेंट्स का भी ऑप्शन है, ये सारा कुछ यहाँ पे ऑप्शन शो कर रहा है। अब मैं क्या करूंगा, यहाँ से मैं पब्लिश कर दूंगा, कंफर्म कर दूंगा, तो ये जो मेरा पहला ब्लॉग है वो पब्लिश हो गया। अब यहां पर मैं जाता हूं व्यू ब्लॉग पे और यहां से अपना ब्लॉग देखता हूं। ये देखिए स्टे हेल्दी, ठीक है। उसके बाद स्लीप डिप्रिवेशन कैन इंटरफेस, ये हमारा टाइटल है और ये हमारा ब्लॉग आ गया, ठीक है। और ये प्रॉपर देखें रीड मोर पे जाते हैं तो इस तरह से लोग पढ़ सकते हैं। अब यहां पर आपने क्या करना है, आपने डेली जो है वो नए से नए जो कंटेंट है वो अपलोड करना है। ये एक प्रॉपर फ्री तरीका है। उसके बाद क्या करना है आपने, जब आपका कंटेंट तकरीबन आपको लगे कि 50 से 60 आप आर्टिकल्स प्रॉपर डाल चुके हैं, ठीक है, और उसके बाद आपने इसमें जाना है अर्निंग्स के अंदर, ठीक है। अर्निंग्स में जाने के बाद क्रिएट एडसेंस अकाउंट करना है और इसको आप अप्लाई कर देंगे आप जो है वो गूगल एडसेंस से गूगल एड्स के लिए, यानी कि आप अप्लाई करेंगे मोनेटाइजेशन के लिए। जैसे मोनेटाइजेशन होती है यूट्यूब के अंदर, लेकिन उसमें क्राइटेरिया होता है सब्सक्राइबर्स और वॉच टाइम, इसमें कोई क्राइटेरिया नहीं है, ठीक है। तो इसमें आपने क्या करना है कि आपने फिर उसके बाद यहां पे अप्लाई करना है। अब ये मैं आपको थोड़ा सा शॉर्ट करके बता रहा हूं, मजीद अगर आप इसमें इंटरेस्ट ले रहे हैं इस ब्लॉगर के अंदर तो आप इसके कोई भी कोर्स देख लीजिएगा, ठीक है। साथ ही साथ आप उसके फॉलो करते करते आप इंशाल्लाह मंजिल को पहुंच जाएंगे, ठीक है। मैंने आपको प्रॉपर बता दिया है सारा कुछ कि कैसे आपने जो है इसमें आर्टिकल्स डालने हैं, फिर आपने उसके बाद इसमें अप्लाई करना है, ठीक है। यहां से एडसेंस अकाउंट क्रिएट करके उसके लिए आप अप्लाई कर दीजिएगा। अब जब आप ब्लॉगर पे काम करते हैं तो याद रखिएगा जैसे यूट्यूब की अर्निंग्स आती है सेम ब्लॉगर की भी अर्निंग आ रही होती है, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे भी ब्लॉगर पे अकाउंट इस पे भी है और वेबसाइट भी अपनी है, ठीक है, वहां से भी अर्निंग आ रही होती है। यूट्यूब की तो एक अलग ही अर्निंग है, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूं कि अगर आप ये भी नहीं चाह रहे, आप कहते हैं कि ये भी जो है ना मुश्किल है, इस पे हमें आर्टिकल्स लिखने पड़ेंगे डेली के, ठीक है, उसके बाद जो है ना फिर हमें इसको प्रूव करवाना पड़ेगा, उसके बाद हमें अर्निंग होगी, तो ये भी थोड़ा सा टफ है अगर आपके लिए। तो मैं आपको दो वेबसाइट बताता हूं, वहां पर जाए, फर्स्ट डे से ही आपको काम मिलेगा। सो ये एक वेबसाइट है जहां पर आप आ सकते हैं, ठीक है, Writerbay डॉट कॉम। इनका क्या पर्पस है कि ये कहते हैं कि हमें आप आर्टिकल्स दें, ठीक है। अब यहां पर मैं आपको पर्पस भी इनका दिखा देता हूं, इनके बेनिफिट्स क्या है। नो रजिस्ट्रेशन फीस, कोई आपको एक रुपया नहीं लगाना, ठीक है। उसके बाद वैरायटी ऑफ इंटरेस्ट है, ठीक है, यहां पर राइट टू मैनेज है, उसके बाद कंपिटेटिव, उसके बाद एनफ रूम, उसके बाद जो है वो सारी स्पेस है, ठीक है। अब यहां पर मैंने एक प्रॉपर वीडियो पे बनाई हुई है कि कैसे कैसे अर्निंग होती है, वो आप देखना चाहते हो तो आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। बाकी इनकी रिक्वायरमेंट्स यहां पर हम पढ़ लेते हैं और इनकी सेलर्स हैं, ठीक है, हाउ वी वर्क, ये फिल आउट द इंफॉर्मेशन, ठीक है। पहले आपने एक एप्लीकेशन फॉर्म इनका फिल करना है, फिर ग्रामर टेस्ट होगा, उसके बाद जो है वो आप अपना सैंपल देंगे, जैसे कि हमने यहां से ऐसे उठाया सेम ऐसे ही आप एक सैंपल देंगे, उसके बाद अपनी सीवी वगैरह देंगे तो पास आप हो जाएंगे। उसके बाद आप जिस तरह से यहां पर लोग अर्न कर रहे हैं, ठीक है, अकाउंटिंग के अंदर इतना अर्न कर रहे हैं, हिस्ट्री के अंदर, इस पे मैंने प्रॉपर वीडियो बना के समझाया हुआ है, ठीक है। एक एक चीज कैसे आपने करनी है वो मैं ऑलरेडी समझा चुका हूं, तो मैं यहां पर नहीं समझा रहा, लेकिन वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा, आप वहां से जाके एक एक चीज देख सकते हैं। बहुत ही सिंपल है, इसमें आप प्रॉपर जो है वो स्टूडेंट अगर आप हैं तो आप प्रॉपर इसमें जो है ना वो एंट्री टेस्ट इनके पास कर लेंगे, ठीक है। ऑनलाइन ही है सारा कुछ, और उसके बाद क्या होगा, उसके बाद जो है वो आप लोग जिस तरह मैंने आपको बताया उस तरह से आप लोग आर्टिकल्स इनको दे के अर्निंग कर सकते हैं। अब एक तो ये तरीका हो गया, ठीक है। एक मैंने आपको ब्लॉगर बताया जिसपे आप आर्टिकल्स पोस्ट करेंगे प्रॉपर, उसके बाद आप उसको गूगल एडसेंस से लिंक करके अर्निंग कर सकते हैं। फिर हमने एक पेड तरीका देखा, लेकिन लास्ट पर वो तरीका जो कि अगर आप अभी तक देख रहे हैं वीडियो तो आपके लिए है, वो तरीका क्या है वो मैं आपको बताता हूं। बेसिकली अब यहां से हम लोग आते हैं गूगल न्यूज पर, ठीक है, ये है हमारे पास, और हम जाते हैं यहीं से, यहां से हम लोग जाएंगे उर्दू पॉइंट पे, ठीक है, उर्दू पॉइंट। मैं इस Website को ओपन कर लेता हूं। यहां पर एक Website ओपन हो रही है, साथ हम एक और भी Website ओपन करते हैं, हमारी वेब डॉट कॉम, ठीक है, ये भी पाकिस्तान के अंदर चलती है काफी। तो ये दो वेबसाइट्स मैंने ओपन कर ली है। अब यहां पर देखें इन वेबसाइट्स के अंदर काफी ज्यादा जो है वो तादाद के अंदर आर्टिकल्स लिखे जाते हैं उर्दू जुबान के अंदर, ठीक है। अब यहां पर देखें, मैं यहां पर जाऊंगा दिलचस्प अजीब के अंदर और इधर से मैं ओपन कर लेता हूं, काफी ज्यादा यहां पर भी आर्टिकल्स होंगे, ठीक है। अब ये देखें दावतें कुछ तकरीब जो सब ने ईद के इंतजार में बचा कर रखी होती हैं, या खूबसूरत मकामात पर खींची गई पंद्रह ऐसी तस्वीरें जिन्हें देखकर सर चकरा जाए, ठीक है। ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स, ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस यहां पर अपलोड होती हैं। अब ये देखें, ठीक है, यहां पर आप चेक कर सकते हैं, ये इन्होंने आर्टिकल लिखे होते हैं डिफरेंट, ठीक है। और अब इन आर्टिकल के अंदर देखें, न्यूजीलैंड की शार्क का अजीबोगरीब बच्चा दरियाफ्त, ठीक है, जापान में खेल खाने के लिए दी जाने वाली मछली अचानक जिंदा हो गई। इसको हम ओपन करते हैं तो क्या यहां पर वाकई ऐसा मुमकिन है, ठीक है, जापान में खाने दी जाने वाली मछली अचानक जिंदा हो गई। ये प्रॉपर इन्होंने जो है इसके ऊपर लिखा हुआ है कि कैसे ये मछली जिंदा हुई है, जो कुछ भी हुआ है यहाँ पर, ये मछली इन्होंने दी थी, ठीक है। ये जो है ना यहाँ पर मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पढ़ सकते हैं आप लोग। ये इस तरह से, ठीक है, जैसे मैंने आपको बताया, ये जो है वो आपके लिए काफी फायदेमंद हो सकती है चीज। कैसे हो सकती है, ये आपको डेली का टॉपिक मिल रहा है। अब आपने क्या करना है, आपने जस्ट एक यूट्यूब चैनल बनाना है, आपने आना है यूट्यूब पर, स्क्रीन रिकॉर्डिंग लगानी है, ठीक है, और उसके बाद आपने जैसे यहां से आप पढ़ना शुरू कर देते हैं, जापान में खाने के लिए दी जाने वाली मछली अचानक जिंदा होगी, ठीक है, ये आपका थंबनेल होगा और लोग कहेंगे वाकई यार ये क्या है। अब आप यहां से शुरू करें, ठीक है, खाने के लिए पेश की गई मछली पूरी तरह पकाई नहीं गई थी इसलिए वो जो है ना जिंदा हो गई और सोशल मीडिया पे इसकी वीडियो वायरल हो गई है। ये आपके सामने तस्वीर है, ठीक है, यहां पर आप देखें। और उसके बाद टोक्यो और ये सारा कुछ यहां से आप लोग, जैसे मैंने आपको बताया कि आप उर्दू भी कॉपी करके रख सकते हैं, ठीक है, उसको पढ़े प्रॉपर, स्क्रीन रिकॉर्डिंग करें और उसके बाद उसकी वीडियो अपलोड करें। डेली की अगर आप यूट्यूब पे इस तरह से वीडियोस अपलोड करते हैं विदाउट शोइंग योर फेस, ठीक है, आप लोग अच्छी खासी यूट्यूब से अर्निंग कर सकते हैं। तो ये जो तरीका है इस पर मैं ऑलरेडी अमल कर रहा हूं, मैं आपको सीधी सी बात बता रहा हूं कि हम लोग इस पर अमल कर रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे रिजल्ट्स मिल रहे हैं, ठीक है। तो आप लोग इस पे तो अमल कर ही सकते हैं। जो तरीके मैंने पहले आपको बताए उन पर भी आप अमल कर सकते हैं। और मैं आपको लास्ट पर एक बात बताऊं, ऑनलाइन अर्निंग जो है वो अगर आप ये समझ रहे हैं, अगर आप ये समझ रहे हैं कि कॉपी पेस्ट मतलब यहां से मैंने उठाना है, ठीक है, यहां पर रखना है और कल ही मुझे पैसे आ जाने हैं, ऐसा नहीं होगा, ठीक है, इस चीज का नाम नहीं है। मैंने ये वीडियो लेंथी बनाई है, इसमें आपको डिफरेंट जो है ना वो तरीकेकार स्टेप्स समझाए हैं। अब यूट्यूब से अर्निंग करने के आपके पास ढेरों वीडियोस पड़ी होंगी यूट्यूब पे, मेरी अपनी इतनी वीडियोस हैं, कोई इंटरेस्टेड है तो वो मेरी एक वीडियो देख ले, सिर्फ सत्ताईस मिनट की है, ठीक है, how to create YouTube channel, आप यूट्यूब पे लिखे आ जाएगी। अब आप अगर वो भी देख लेते हैं तो आप प्रॉपर यूट्यूब चैनल बना लेंगे। ये जो आपके सामने मैंने टॉपिक आपको दिया, आप इस पे काम करें प्रॉपर, ठीक है, और दिल लगा के आप काम करें, इंशाल्लाह आप जो है ना वो रिस्क कमाएंगे। बाकी रिस्क की जात, रिस्क जो है वो अल्लाह की जात ने देना है, ना मैं आपको दे सकता हूं ना आप मुझे दे सकते हैं। मैं आपको एक आइडिया पेश कर सकता हूं कि मैं इस तरह से काम करके अर्न कर रहा हूं, आप लोग भी इस तरह से काम करके अर्न कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाजमी से लाइक कीजिएगा। अगर आप लोगों ने हमारे ऑनलाइन अर्निंग कोर्सेज करने, प्रॉपर सीखना है काम, कैसे आप लोग यूट्यूब से पैसे कमाएंगे, कैसे आप फ्रीलांसिंग करके पैसे कमाएंगे या कैसे आप फेसबुक से पैसे कमा सकते हैं, तो यहां पर आपको जो व्हाट्सएप नंबर मिल रहा है मुझसे यहां पर रब्ता कर सकते हैं। कोर्स के अलावा कोई भी बात करनी है, नॉर्मल जैसे गपशप होती है, तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। लेकिन याद रखिए इंस्टाग्राम पे मैं आपसे कभी पेमेंट्स की डील नहीं करता कि मुझे पैसे दे दो ये वो। अगर आपको कोई भी पेमेंट की डील करनी है तो आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं या ईमेल कर सकते हैं, मेरे चैनल के बिल्कुल एंड में मिल जाएगी आपको, ठीक है, अबाउट सेक्शन के अंदर। तो इंस्टाग्राम का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसके अलावा जितने मेरे नाम पे इंस्टाग्राम बने हुए इस लिंक में, लिंक जो दिया हुआ है, इसके अलावा जो भी इंस्टाग्राम है फेक है, कोई आपसे पैसे की डिमांड करता है तो आपने कभी भी नहीं देने पैसे, ठीक है, इंस्टाग्राम के ऊपर। हाँ, व्हाट्सएप जो मैंने आपको दिया हुआ है, यहां पर आप कोर्स करना चाहते हैं, कोई प्रमोशन है आपकी या कोई भी बात करनी है तो आप व्हाट्सएप पे आ सकते हैं। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, अपना रखिएगा बहुत सारा ख्याल। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।